दोस्तों अगर आप इस ऐप से वीडियो बनाओगे तो यहाँ पर कोई भी कॉपीराइट का इश्यू नहीं आएगा, रीयूज्ड कंटेंट का भी इश्यू नहीं आएगा और ये ऐप 100% फ्री एक cartoon video maker app है। ये ऐप हर एक यूजर्स के लिए अवेलेबल है, फ्री में मिलेगा। इस ऐप पर जो भी कैरेक्टर्स है, बैकग्राउंड है, एसेट्स है, डायनामिक, स्टैटिक यानी कि प्रॉप, सब कुछ फ्री है। और यहाँ पर वीडियो को एक्सपोर्ट करके आप किसी भी प्लेटफॉर्म पर अपलोड कर सकते हो, कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा। दोस्तों ये ऐप क्या है, ये ऐप को आप कैसे डाउनलोड करोगे, इसको कैसे इस्तेमाल करोगे, सब कुछ मैं इसी वीडियो में डिटेल्स में बताने वाला हूँ। ये बहुत ही बढ़िया ऐप है। अगर 2024 में किसी ऐप को बेहतरीन ऐप्स का अवार्ड देना चाहिए तो इस ऐप को देना चाहिए, क्योंकि ये ऐप्स का फीचर्स इतना ही अच्छा है, ये क्रिएटर्स को इतना फायदा देता है कि हर एक क्रिएटर इस ऐप्स के जरिए में बहुत सारे पैसा इनकम कर सकते हैं, अपने पसंदीदा cartoon video बना सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। दोस्तों इस ऐप्स के बारे में डिटेल्स में बताने से पहले मैं इस ऐप से एक वीडियो बनाया, उस वीडियो को आप एक बार देख लो ताकि आपको विश्वास हो जाए कि इस ऐप से आप इस तरह का वीडियो को बना सकते हो। दोस्तों आप लोग देख चुके हो कि ये ऐप से आप इस तरह का वीडियो को बना सकते हो, 100% इसी ऐप से बना सकते हो जैसे मैंने बनाया। दोस्तों ये ऐप मार्केट में एकदम नया है, तो ये ऐप आपको कहां से मिलेगा? पहले आप प्ले स्टोर पर जाओ और वहां पर आप सर्च करो tweentoons, T W W N, no space, बीच में कोई स्पेस नहीं होगा, टी डब्ल्यू डब्ल्यू ई एन और T W O N S एक साथ में लिखना, नहीं तो सर्च करके नहीं आएगा क्योंकि मार्केट में एकदम नया है। ये मेरे फोन पर अभी इंस्टॉल्ड है, इसीलिए यहाँ पर ओपन दिखा रहा है। यहाँ पर टैप करके मैं दिखाऊंगा इसका फीचर्स क्या है, उसके बाद ऐप में जाकर दिखाऊंगा। तो व्हाट्स न्यू के अंदर जाऊंगा तो यहाँ पर देखो इसका फीचर्स क्या क्या है। यहाँ पर जा रहा हूँ और यहाँ पर जाने के बाद देखो फीचर्स क्या है। Added static asset, static asset है वो क्या है जान लेंगे। Rendering bug fixed, new pose added for old characters, new female character added, new backgrounds added, layout improved, dynamic assets added, added ability to change voice pitch, bug fix. ये सब यहाँ पर नया ऐड किया गया है और धीरे-धीरे करके बहुत सारे चीज और भी ऐड किया जाएगा। तो नीचे जाकर देखते हैं अबाउट this app. देखो यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है tweentoons ऐप का नाम लिखा हुआ है यहाँ पर, और create amazing cartoon videos for free, यहाँ पर आप फ्री में बना सकते हो।
और क्या चीज लिखा हुआ है देखो, create and share your work on any social media, Facebook, YouTube, Instagram, कहीं पर भी आप शेयर कर सकते हो विदाउट थिंकिंग एनी कॉपीराइट। कोई भी कॉपीराइट का बिना चिंता किए आप यहाँ पर काम कीजिए और अपलोड कीजिए। You are the owner of your project. जो भी चीज आप बनाओगे उसका ओनर सिर्फ आप ही होंगे, इसका क्रिएटर वाला यानी कि इसका ऐप्स वाला नहीं होंगे। वो लोग क्लियरली लिखा, लिख दिया है, बता दिया है कि आपका वीडियो का ओनर आप ही होंगे। कॉपीराइट वो लोग नहीं दे पाएंगे और देंगे भी नहीं, क्योंकि वो लोग भी काम करने के लिए आए हैं और आप लोग भी काम करेंगे, ठीक है, और आप लोग पैसा भी कमाएंगे। तो नीचे जाओ, नीचे जाकर देखो और भी बहुत सारे क्या क्या टूल्स है। यहाँ पर देखो इजी एनिमेशन टूल्स है, वॉइस साउंड इफेक्ट है, फोटो इन इंटीग्रेशन वीडियो है, अदर्स वगैरह वगैरह चीज यहाँ पर लिखा हुआ है। एक बड़े कंपनी ने इसको ऑफर किया है, कि बनाया है, उसका नाम है फॉक्स राइजर स्टूडियो। और android 9 अगर आपके पास है या उसके बाद से ये चलेगा। android 9 के पहले जो वर्जन है android वर्जन, उससे यानी कि android 8 पर नहीं चलेगा। देखो एकदम नया है, क्योंकि यहाँ पर लिखा था 50 प्लस डाउनलोड, क्योंकि ज्यादातर लोगों को इसके बारे में पता ही नहीं चला। तो मैं रेगुलर यहाँ पर सर्च करता रहता हूँ नए ऐप्स के बारे में, तो मुझे पता चल गया, इसलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ मार्केट में कंपटीशन एकदम जीरो है। अगर अभी से शुरू करोगे तो बहुत पैसा मिल सकता है, बहुत तरक्की कर सकते हो। तो जल्दी जल्दी शुरू कर लो, देर मत करना, प्ले स्टोर पर जाओ और डाउनलोड कर लो। दोस्तों ये ऐप तो मेरे फोन पर इंस्टॉल है, लेकिन अभी मैं यहाँ पर इस ऐप को इंस्टॉल करके दिखाऊंगा ताकि आप लोग भी इसको इंस्टॉल कर सके। ये प्ले स्टोर से वेरीफाइड किया गया है और इस ऐप से कोई भी खतरा नहीं है। इस ऐप्स को प्ले स्टोर से डाउनलोड करो। tweentoons बीच में कोई स्पेस मत देना, नहीं तो सर्च करके नहीं आएगा। देखो बीच में एक स्पेस दूंगा और सर्च करूंगा तो ये ऐप नहीं आएगा। देखो अदर्स ऐप्स जो इसके रिलेटेड cartoon video maker है वो आ जाएगा, लेकिन यहाँ पर वो नया ऐप्स नहीं आएगा। तो बीच में इसको हटाओ और इसको फिर से सर्च करो, देखो मिल जाएगा tweentoons cartoon video maker ऊपर में आ चुका है। और इस ऐप को आपको इंस्टॉल करना है। यहाँ पर टैप करो, टैप करने के बाद ओनली 27 एमबी का ऐप है और बहुत ही बढ़िया ऐप है, तो इसको इंस्टॉल करो। इंस्टॉल करने के बाद इसके फीचर्स के बारे में जानें। तो प्ले स्टोर में ये लोग क्या क्या दिया है उसके बारे में एक बार देख लेते हैं। पहले एक ट्रेलर है, इस ट्रेलर को आप देख सकते हो। उसके बाद देखो सीन, यहाँ पर सीन ऐड कर सकते हो। उसके बाद देखो बैकग्राउंड्स, क्या क्या बैकग्राउंड्स है उसके मदद से आप अच्छा खासा सीन बना सकते हो। उसके बाद देखो नीचे क्या है कैरेक्टर्स, क्या क्या कैरेक्टर्स है, एक डेमो है, अदर्स कैरेक्टर्स भी है, उसके अंदर जाकर देख सकते हो। उसके बाद देखो एक्सप्रेशंस है, क्या क्या एक्सप्रेशन बना सकते हो। उसके बाद your mobile, आपका यानी कि आपका मोबाइल से आप वीडियो बनाकर उसको पब्लिश कर सकते हो। तो दोस्तों tweentoons ऐप डाउनलोड हो चुका है और अब इसको परमिशन देकर इसको इस्तेमाल करेंगे और इसके फीचर्स के बारे में जानेंगे। तो खुलने के बाद ही ऐसा एक परमिशन मांगा जाएगा कि allow tweentoons to record audio. तो पहले इसको आप अलाउ कर दो व्हाइल यूजिंग द ऐप। उसके बाद allow tweentoons to Access photos and media on your device. Photos media को अगर आप अपने वीडियोस में इस्तेमाल करना चाहोगे तो परमिशन तो देना ही होगा, तो अलाउ करो। अलाउ करने के बाद ऐसा एक इंटरफेस आएगा जहां पर आप अपना cartoon video बना सकते हो। तो शुरू के इंटरफेस में क्या दिया हुआ है, फर्स्ट में है क्रिएट एनिमेशन, सेकंड में है कॉन्टेक्ट आस, कंपनी वालों के साथ आप बात कर सकते हो अगर ऐप्स के बारे में कुछ इशू नजर में आया, कुछ फीचर्स के बारे में समझ में नहीं आ रहा है तो कॉन्टेक्ट आस करो। उसके बाद देखो नीचे होम सेक्शन पे अभी आप हो, उसके बाद डैशबोर्ड है, उसके बाद नोटिफिकेशन है। तो सब ऑप्शन को एक बार खोलेंगे और देखेंगे। डैशबोर्ड पर क्या है, we will work on this in next updates, here you will find your drafts. आप जो भी वीडियो बनाएंगे यहाँ पर आपका ड्राफ्ट शो होगा, कभी भी आप उसको एडिट कर सकते हो। उसके बाद क्या है, नोटिफिकेशन पर जाओ और यहाँ पर लिखा हुआ है our app is new so you may encounter some issues while using it, please notify us if you face any problems using the contact us button. अगर ऐप्स के बारे में कुछ भी प्रॉब्लम आया तो कॉन्टेक्ट अस होम स्क्रीन में आपको मिल जाएगा, यहाँ पर जाके आप उन लोगों के साथ कांटेक्ट कर सकते हो। उसके बाद चलो क्रिएट एनिमेशन पर चलते हैं। जैसे यहाँ पर आप टैप करोगे तो बहुत सारे बैकग्राउंड आपको मिल जाएगा। Beautiful houses with trees, TV room, bus stop, open ground, अलग-अलग टाइप का बैकग्राउंड है और उसका नाम भी लिखा हुआ है। बहुत अच्छा अच्छा बैकग्राउंड है। शायद ये tweencraft और chroma toons पर भी नहीं है, ठीक है। तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा कि इसका शुरू में जो इंटरफेस है और इसका बैकग्राउंड है बहुत ही अच्छा है। तो यहाँ से कोई भी बैकग्राउंड को आप ले लो, तो बस स्टॉप को पहले ले लेते हैं क्योंकि ये बैकग्राउंड मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो शुरू में देखते ही देखते एक वाटर मार्क मिल गया। अब लोगों को लग रहा होगा ये जो वाटर मार्क है ये कैसे हटेगा। दोस्तों ये जो वाटर मार्क है ये यहाँ पर सिर्फ वीडियो बनाने वक्त शो होगा। जब आप इसको रेंडर कर दोगे, इसको आप एक्सपोर्ट करके निकालोगे, तब वहां पर ये बीच का वाटर मार्क नहीं रहेगा। तो इसका फंक्शंस क्या है, तो पहले है न्यू कैरेक्टर, उसके बाद है पोज सेटिंग, तीसरा है प्ले एनिमेशन, चौथा है रिकॉर्ड वॉइस, उसके बाद है ये character setting and magic box. Last में आप इसको एक्सपोर्ट करोगे, रेंडर करोगे, तो उसके लिए है रेंडर एनिमेशन। तो आप एक एक करके जानेंगे और देखेंगे। ऐड कैरेक्टर्स पे जाएंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे कैरेक्टर्स मिल जाएगा। कोई भी कैरेक्टर्स को आप चुन सकते हो। ये मार्केट में नया ऐप शायद इसलिए कुछ कैरेक्टर्स है, ज्यादा कैरेक्टर्स नहीं है, 9 कैरेक्टर्स है, लेकिन काफी है। एक वीडियो बनाने के लिए ये सब कैरेक्टर्स काफी है। धीरे धीरे करके ये लोग और भी कैरेक्टर्स और बैकग्राउंड ऐड करेंगे, ऐसा ही इन्होंने बताया है और रेगुलर अपडेट भी कर रहा है। तो यहाँ पर आप कोई भी एक कैरेक्टर्स को ले लो, मोकू को मैं ले लेता हूँ, हर अलग अलग कैरेक्टर्स का नाम भी है।
तो इसको ऐसे करके अपने उंगली में ऐसे करके आप इसको इधर उधर कर सकते हो, कहीं भी कर सकते हो, इधर छुपा भी सकते हो, इधर भी छुपा सकते हो, नीचे में ऊपर में, जो भी मन आए वो भी आप कर सकते हो। तो कैरेक्टर है राइट साइड पर, राइट साइड से आपको लेफ्ट साइड तक ले जाना है तो ऐसे करके ले जा सकते हो। अगर इसका एक्सप्रेशन चेंज करना है तो इसके लिए आप पोज चेंज पर जाना होगा, यहाँ पर जाइए। यहाँ पर जाने के बाद कोई भी पोज को आप चूज कर सकते हो। अगर इसको आप बैठाना चाहते हो तो बैठाने वाला पोज को सिलेक्ट करो और इसको अगर आपको बड़ा लग रहा है तो इसको छोटा करना है तो इसको दो उंगली से आप छोटा भी कर सकते हो। एक उंगली कैरेक्टर के ऊपर में रखो और एक उंगली कहीं भी रखकर ऐसे करके अंदर ले जाओगे तो छोटा होगा, बाहर ले जाओगे तो बड़ा होगा। तो ऐसे करके अंदर ले जाओ, देखो ये छोटा होता जा रहा है। तो इसको ऐसे करके आप स्केल कर सकते हो और इसको ऐसे यहाँ जगह पर, यहाँ पर कहीं भी आप बिठा सकते हो। तो कैरेक्टर यहाँ पर बैठ गया है और फास्ट क्लिप पर देख सकते हो कि आपका एनिमेशन के हिसाब से ये उसी जगह पर सेट हो गया है। तो इसको अगर आपको चेंज करना है प्लेस और इसको आपको अलग जगह पर ले जाना है, एनिमेट करना है, तो कैसे करोगे? तो न्यू क्लिप पर ऐड करो, उसके बाद न्यू सेकंड क्लिप पर आप आ जाओगे तो सेकंड क्लिप ऐड हो चुका है नीचे में देखो। और उसके बाद इसको लेफ्ट साइड में ऐसे ले जाओ और फिर से न्यू क्लिप ऐड करो और फास्ट जो क्लिप आपके पास है नंबर वन क्लिप, यहाँ पर आप आ जाओ। यहाँ पर आ जाने के बाद इसको आप प्ले करके देख भी सकते हो। देखो ऐसे करके ये कैरेक्टर इधर से उधर जाएगा, कोई भी चीज इधर से उधर जाएगा। अगर आपको वॉइस रिकॉर्ड करना है तो यहाँ पर इसका पोज को आप चेंज करो, इसका पोज को आप ऐसे चेंज करो। टॉकिंग वाला, बैठाने वाला जो पोज है कहाँ पर है, शायद इस पर होगा, नहीं है तो शायद इस पर होगा। तो देखो टॉक कर रहा है, इसका तो नाम लिखा नहीं है, नहीं धीरे धीरे करके इस्तेमाल कर, जैसे करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो इसका वॉइस ऐड करो, ये क्लिप पर वॉइस दिया गया है नहीं कैरेक्टर पर, तो रिकॉर्ड वॉइस पर जाओ ऐसे। तो चलो इसको स्टॉप करते हैं, तो साउंड यहाँ पर ऐड हो चुका है। दोस्तों ये गया नॉर्मल एक कैरेक्टर सेटिंग, पोज सेटिंग और वॉइस रिकॉर्ड। आप चलते हैं इसके मैजिक बॉक्स पर, तो देखते हैं इस कैरेक्टर को ये लेफ्ट साइड में फेसेस है, इसको राइट साइड कैसे करोगे। कैरेक्टर के ऊपर टैप करो, कैरेक्टर के ऊपर टैप करो और यहाँ पर कैरेक्टर सेटिंग है वहां पर आप जाओ। जैसे ही पर जाओगे तो कुछ ऑप्शंस दिखाई देगा, जैसे आप अपना कैरेक्टर को डिलीट भी कर सकते हो और ऐसे करके फ्लिप भी कर सकते हो। तो बहुत ही अच्छा ऐप है। और यहाँ पर अगर अपना कैरेक्टर का वॉइस को, वॉइस टोन को चेंज करना चाहते हो तो वॉइस टोन पर टैप करो, बहुत सारे वॉइस यहाँ पर मिल जाएगा। कुछ जो सेटिंग्स है अभी एक्टिव नहीं हुआ है, शायद ये लोग बाद में करेंगे। तो यहाँ पर बहुत सारे अलग-अलग टाइप का पिच, ये वॉइस आपको मिल जाएगा। अपना वॉइस को आप इस तरीके से चेंज भी कर सकते हो। उसके बाद मैजिक बॉक्स में चलते हैं। यहाँ पर जाने के बाद देखो बहुत सारे ऑप्शंस है। तो फर्स्ट जो ऑप्शन है इंपोर्ट इमेज का है, दूसरा जो है चेंज बैकग्राउंड, तीसरा जो है मैजिक वीएफएक्स, उसके बाद है डायनामिक एसेट्स, उसके बाद स्टैटिक एसेट एंड लास्ट में है साउंड इफेक्ट्स। तो अभी ये हर एक ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है, लेकिन कुछ जो इंपॉर्टेंट ऑप्शंस है वो अवेलेबल हो चुका है। जैसे यहाँ से आपको मिल जाएगा dynamic asset, static asset, import image, बाकी सब धीरे-धीरे करके ये लोग एक्टिव कर देंगे। तो इंपोर्ट इमेज पर जाओगे तो अपने गैलरी से कोई भी इमेज को आप यहाँ पर इंपोर्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर अगर आप डायनामिक एसेट में जाओगे तो यहाँ पर बहुत सारे एसेट आपको मिल जाएगा। बहुत ही बेहतरीन ऐप्स है, बहुत ही बेहतरीन एसेट्स है। यहाँ पर साइकिल मिलेगा जो चलने लगेगा। देखो साइकिल यहाँ पर चलने लगेगा, चल रहा है ना, ये इसका चक्का घूम रहा है। यहाँ पर और भी है, जैसे कुछ दिन बाद 15 अगस्त है या और ये इंडिया का ऐप है, वर्ल्ड में कोई भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इंडिया वालों के लिए ये स्पेशल एक जो प्रॉप्स है वो फ्लैग है, क्योंकि 15 अगस्त आने वाले हैं। तो यहाँ पर टैप करके अपना फ्लैग को भी आप ले सकते हो। इसको स्केल करना चाहते हो तो ऐसे करके आप इसको स्केल भी कर सकते हो और अपने साइकिल में या गाड़ी में लगा भी सकते हो। और यहाँ पर डायनामिक एसेट में जाकर फुटबॉल, अलग-अलग गाड़ियाँ वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर टोटो भी है और यहाँ पर मूविंग बैकग्राउंड भी है। तो इस बैकग्राउंड को मैंने लिया और यहाँ पर अगर मुझे टोटो को लेना है तो यहाँ पर टैप करके फिर से डायनामिक एसेट पर जाना होगा और टोटो को भी मैं ले सकता हूँ। देखो टोटो चल रहा है और टोटो को भी मैं ऐसे स्केल कर सकता हूँ। तो ऐसे करके आप अपने हिसाब से बैकग्राउंड को और एसेट्स को इस्तेमाल कर सकते हो। क्या लग रहा है ना ये ऐप्स बहुत ही अच्छा है। अगर वीडियो को अच्छा लग रहा है तो वीडियो के बारे में कमेंट में बताओ और चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल बटन को प्रेस करो, वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना। साथ में करोगे, टीम में काम करोगे तो बहुत जल्दी ग्रो हो जाओगे। अकेले काम करोगे पैसा ज़्यादा होगा, लेकिन शायद ग्रोइंग का टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा, ठीक है। तो एसेट्स में जाकर फिर से स्टैटिक एसेट अगर आपको चाहिए किसी भी सीन के लिए तो यहाँ पर टैप करो और देखो ये काम नहीं कर रहा है, लेकिन इसका जो लोगो है स्टैटिक एसेट पर टैप करोगे तो स्टैटिक एसेट भी आपको मिल जाएगा। जैसे गाड़ी यहाँ पर स्टैटिक है, इसका चक्का घूम नहीं रहा है, देखो घूम नहीं रहा है तो, तो इसका चक्का घुमाना है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, मैजिक एसेट पर जाना होगा, डायनेमिक एसेट पर जाना होगा और उसी गाड़ी का चक्का घूमने लगेगा। देखो दो अलग है, पीछे है स्टैटिक एसेट जिसका चक्का घूम नहीं रहा है और दूसरा है जो इसका जिसका चक्का घूम रहा है। तो मैजिक बॉक्स पर फिर से जाओ और स्टैटिक एसेट पर टैप करके जो भी चाहिए, जैसे लोकल शॉप है या ये गोलगप्पे का शॉप है, यहाँ पर आपको मिल जाएगा। और comedy, funny, horror, moral story कुछ भी बना सकते हो, क्योंकि उसके लिए मोरल स्टोरी का कैरेक्टर भी यहाँ पर है। जैसे ऐड कैरेक्टर में जाकर यहाँ पर मधु कैरेक्टर है, सोहन कैरेक्टर है, ये देखो ये सब जो कैरेक्टर है ये लोकल सॉरी मोरल कैरेक्टर जैसे ही है। चुड़ैल भी है और नीचे एक कैरेक्टर है जो एंजेलिना, बहुत ही बेहतरीन एक कैरेक्टर्स है। और यहाँ पर एक चीज बहुत ही अच्छा लगा कि यहाँ पर पठान अवेलेबल है और अदर्स कैरेक्टर भी बहुत ही अच्छा है। और एक फीमेल कैरेक्टर्स टोटल तीन है, ठीक है। एसेट का डिलीट का ऑप्शन अभी ऐड नहीं किया गया है, तो इसको ऐसे करके आप साइड में रख सकते हो, ऐसे करके साइड में आप रखोगे, ठीक है, तो ये ऐसे काम हो जाएगा। अगर ऐप को इस्तेमाल करते हुए कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो उन लोगों के साथ बात करो, शायद कुछ सोल्यूशन दे देंगे या वो लोग कुछ बात करेंगे जो आपको अच्छा लगेगा। तो अब देखते हैं गाड़ी को कैसे मूव करवाता है। मैजिक बॉक्स पर जाओ, यहाँ पर डायनामिक एसेट्स पर आप जाओ, यहाँ पर जाने के बाद डायनामिक एसेट से मूविंग रोड डेस इनको ले लो और उसके बाद यहाँ से आप मैजिक बॉक्स पर जाके यहाँ से डायनामिक एसेट पर फिर से जाओ और यहाँ से अपना रनिंग टोटो को आप ले लो। इसको लेने के बाद इसको ऐसे करके आप स्केल करो, जैसा चाहिए उसके हिसाब से स्केल करो। इसको ऐसे रखो राइट साइड पर, ठीक है, क्योंकि इसका जो रनिंग साइड है वो लेफ्ट की तरफ जा रहा है और जो बैकग्राउंड है वो राइट साइड की तरफ जा रहा है, तो इसको ऐसे रखो। और यहाँ पर कोई भी कैरेक्टर को ले लो जिस कैरेक्टर को आपको यहाँ पर लगाना है जो टोटो को चला रहा है। तो यहाँ पर मैं मोकू कैरेक्टर को ले रहा हूँ और इसका जो पोज है, बैठाने वाला पोज है, इसको ऐसे करके सिलेक्ट करके मैं बैठाने वाला पोज को ले रहा हूँ और इसको ऐसे करके स्केल करके उसको यहाँ पर रख दिया और यहाँ पर न्यू क्लिप ऐड करूँगा। न्यू क्लिप ऐड करने के बाद इसको लेफ्ट साइड की तरफ ले जाऊंगा और इस कैरेक्टर को भी ऐसे ही ले जाऊंगा और यहाँ पर न्यू क्लिप को मैं ऐड करूंगा। तो देखो ये मूव करने लगेगा। तो फर्स्ट क्लिप में जाओ और इसको प्ले करो, देखो ऐसे करके ये मूव कर रहा है, यानी कि आप भी कर सकते हो, ये प्ले स्टोर से मिल जाएगा। और वाटरमार्क का चिंता एकदम मत करो, रेंडर करने के बाद, एक्सपोर्ट करने के बाद ये हट जाएगा। तो इसको मैं रेंडर कैसे करूंगा, तो रेंडर में जाओ और रेंडर में जाने के बाद देखो ऐसे करके रेंडर होगा और ऊपर में एक नोटिफिकेशन भी आ जाएगा कि rendering animation rendering in progress. तो इसको आपको ऐसे रखना है, इसको छोड़ना नहीं है। और ऊपर में ऐसा एक आपको नोटिफिकेशन भी दिया जाएगा रेंडरिंग एनिमेशन। उसके बाद देखो ऐसा इंटरफेस आएगा और ऐसा इंटरफेस आने के बाद यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आएगा कि रेंडरिंग इज कंप्लीटेड सक्सेसफुली। देखो वेट करो, जितना बड़ा एनिमेशन होगा उतना ज़्यादा समय लगेगा, जितना छोटा होगा उतना कम समय में होगा। तो मेरा जो सॉल्यूशन है, मेरा जो काम करने का तरीका है, छोटा छोटा क्लिप बनाओ, स्टोरी लॉन्ग हो सकता है लेकिन देखो rendering complete, animation rendered successfully, और इसका ऊपर में भी नोटिफिकेशन आ जाएगा। अगर आपको एक लॉन्ग स्टोरी बनाना है तो स्टोरी को छोटा छोटा क्लिप में डिवाइड कर लो, जैसे मूवी शूटिंग होता है कि क्योंकि कैसे एक लॉन्ग स्टोरी है उसका प्लॉट अलग अलग है, अलग अलग सीन को अलग अलग टाइम में शूट किया जाता है और एडिटिंग करने समय आप काइनमास्टर या इनशॉट कहीं पर भी उसको एडिट कर सकते हो, एक साथ में जोड़ दो, अपना साउंड इफेक्ट ऐड करो और कुछ भी एडिट करना है तो करो। उसके बाद फाइनल एडिट करके यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम कहीं भी उसको अपलोड कर दो और आपका अर्निंग भी, कमाई भी शुरू हो जाएगा। एक साथ में लॉन्ग वीडियो बनाने की कोशिश करोगे तो कुछ प्रॉब्लम होगा तो खराब लगेगा, क्योंकि ये मोबाइल का ऐप है, चाहे आप tweencraft का बात करो या chroma toons का बात करो या कोई भी ऐप्स का बात करो, एक साथ में ज़्यादा लोड दे दोगे तो मोबाइल का प्रॉब्लम हो सकता है, फ़ोन आ जाएगा तभी प्रॉब्लम आ सकता है। लेकिन मेरे हिसाब से छोटा-छोटा क्लिप में काम करोगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो। chroma toons ऐप अच्छे से काम नहीं करता है। tweencraft पर प्रीमियम वर्जन चालू हो चुका है। कुछ कैरेक्टर्स है जो फ्री में है, बाकी सब कैरेक्टर्स पेड कैरेक्टर्स है, बैकग्राउंड भी पेड है, लेकिन इस ऐप से सब कुछ आपको फ्री में मिल रहा है। तो कंपटीशन कम है, आप इसे काम चालू करो, नहीं तो बाद में बहुत कंपटीशन बढ़ने वाला है, क्योंकि ये ऐप्स के बारे में अभी तक सभी को पता नहीं है। लेकिन यूट्यूब पर जो वीडियो बहुत सारे आ चुका है तो धीरे धीरे करके शायद सभी को पता चल जाएगा। तो दोस्तों जितना जल्दी हो सके यहाँ पर काम करो, अपना लाइफ को आगे बढ़ाओ। वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।